हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए Double Decker Sandwich की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही क्रीमी चीज़ी है, बनाने में बेहद आसान है। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बोल ले लिया है। इसमें सबसे पहले हम एक चौथाई कप हरी शिमला मिर्च डाल देंगे, एक चौथाई कप लाल शिमला मिर्च डालेंगे और एक चौथाई कप ही इसमें पीली डाल देंगे। अगर आपके पास लाल और पीली शिमला मिर्च नहीं है तो आप इसको बिना भी से बना सकते हैं, यानी सिर्फ हरी शिमला मिर्च भी आप इसमें डाल सकते हैं या फिर अपनी मनपसंद कोई भी सब्जी डाल सकते हैं। इसके साथ ही इसमें एक चौथाई कप प्याज डाल देंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप यहाँ पर प्याज भी हटा सकते हैं। एक चौथाई कप ग्रेट की हुई गाजर डाल देंगे और एक चौथाई कप उबले हुए sweet corn डाल देंगे। इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और एक से दो छोटी चम्मच इसमें pizza seasoning डाल देंगे। अगर आपके पास pizza seasoning नहीं है तो आप यहाँ पर ऑरिगेनो डाल सकते हैं, मैगी मसाला डाल सकते हैं या फिर chat masala भी डाल सकते हैं। अब इसमें मैं यहाँ पर mayonnaise डाल रही हूँ। ये एगलेस mayonnaise है, मैंने यहाँ पर तीन चम्मच भरकर डाली है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारा मिक्सचर तैयार हो गया है, यानी स्टफिंग तैयार हो गई है। अब मैंने यहाँ पर तीन brown bread slices लिए हैं। आप अपनी पसंद की कोई भी ब्रेड ले सकते हैं, जैसे मल्टीग्रेन या फिर मैदा ब्रेड भी ले सकते हैं। अब मैं इसके किनारे हटा रही हूँ। इसे हटाना ऑप्शनल है, आप इसके साथ भी सैंडविच बना सकते हैं। और ये जो हमने इसके एजेस हटाए हैं इसे आप फेंकें नहीं, इससे आप ब्रेड क्रम्ब बना करके रख सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर Butter ले लिया है जो कि रूम टेम्परेचर पर है और तीनों ब्रेड स्लाइस पर हम ये Butter एक साइड लगा देंगे। Butter हम इसलिए भी लगाते हैं, एक तो Butter से टेस्ट अच्छा आता है सैंडविच का, दूसरा ये काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं और तीसरा रीज़न ये होता है कि अंदर से सॉगी नहीं होते हैं। आप इसके ऊपर सॉसेज लगाएं या चटनी लगा रहे हैं या फिर हम वेजेस रख रहे हैं, जिसकी वजह से जल्दी से सॉफ्ट या फिर सॉगी हो सकते हैं। लेकिन अगर आप Butter लगाते हैं ना, Butter की लेयर की वजह से ही सॉगी नहीं होंगे। यहाँ पर हमने Butter लगा दिया है। अब मैंने एक चम्मच टमाटो Ketchup लिया है और एक ब्रेड स्लाइस के ऊपर डालकर इस तरीके से फैला देंगे। और अब डालेंगे धनिया पुदीना की चटनी दूसरी ब्रेड स्लाइस पर। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और धनिया पुदीना की चटनी की रेसिपी मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रही हूँ, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। और अब हम ये स्टफिंग ले लेंगे जो हमने तैयार की है अभी वेजेस के साथ, और एक से दो चम्मच भर के ये स्टफिंग लेंगे और इसे ब्रेड स्लाइस पर इस तरीके से फैला देंगे। और अब मैंने यहाँ पर एक Cheese slice ले ली है और इसके ऊपर इस तरीके से रख देंगे। आप चाहें तो डाइस चीज़ या फिर मोज़रेला चीज़ भी इसकी जगह यूज़ कर सकते हैं। और दूसरी ब्रेड स्लाइस से इसे कवर कर देंगे। और ये जो ऊपर की साइड है इसके ऊपर भी हम यहाँ पर Butter लगा देंगे। अब इसके ऊपर एक चम्मच टमाटो Ketchup डाल देंगे और इसके ऊपर फिर से हम एक से दो चम्मच स्टफिंग रखेंगे और इस तरीके से बिल्कुल इवनली फैला देंगे।
और अब मैं इसके ऊपर फिर से Cheese slice रख रही हूँ और जो लास्ट की ब्रेड है उसके ऊपर हम धनिया पुदीना की चटनी लगा देंगे और इसके ऊपर इस तरीके से रख देंगे। और ये देखिए हमारा Double Decker Sandwich एक तरह से तो तैयार हो चुका है, पर अभी इसे सेकना बाकी है तो मैं इसके ऊपर की साइड भी फिर से Butter लगा रही हूँ। और अब मैंने यहाँ पर तवा पहले ही गर्म कर दिया है, इसके ऊपर भी हल्का सा Butter लगा देंगे और इसके ऊपर ये ब्रेड रख देंगे। ऊपर से हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे और क्योंकि हमने इसमें Cheese slice डाली है तो उसको अच्छे से मेल्ट करने के लिए मैं इसे ऊपर से पतीली से कवर कर दूंगी, क्योंकि ये Double Decker Sandwich है। अगर आप सिंगल सैंडविच बना रहे हैं तो आप किसी भी ढक्कन या लिड से भी कवर कर सकते हैं। हमने इसे लो फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लिया है। अब पतीली ध्यान से हटा देंगे और इसके ऊपर की साइड भी हम यहाँ पर Butter लगा देंगे थोड़ा सा और इसे पलट देंगे इस तरीके से। और ये देखिए कितना बढ़िया इसके ऊपर गोल्डन कलर आ चुका है। और अब इसे वापस हम पतीली से ढक देंगे। तकरीबन बस एक मिनट के लिए या फिर कुछ सेकंड्स के लिए बस इसे ढककर पकाएं। वो डिपेंड करता है कि गैस का फ्लेम कितना है। तो मैंने इसे कुछ सेकंड्स के लिए पकाया है और ये देखिए बढ़िया से जो चीज़ है अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और दोनों साइड से बढ़िया सा गोल्डन कलर आ चुका है। तो बस हमारा ये सैंडविच बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे इस प्लेट में निकाल लेंगे और इसे जल्दी से कट करके मैं दिखाती हूँ आपको। और ये देखिए लग रहा है ना एकदम मस्त, बहुत ही क्रीमी टेस्टी चीज़ी सैंडविच बना है। तो फ्रेंड्स मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ, आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए।